सुप्रभात बच्चों, पिछले भाग में हमने पाठ चार बापू का कुर्ता का पुस्तक अभ्यास किया था। आज हम पाठ चार के कठिन शब्द हिंदी प्रश्न उत्तर कॉपी में लिखेंगे। आइए देखें। सबसे पहले आपको यहाँ पर आज की दिनांक लिखनी है। आज की दिनांक है सत्रह नौ दो हज़ार बीस। प्रथम दो लाइनों में आपको लिखना है पाठ चार, उसके नीचे की दो लाइन में लिखना है पाठ का नाम बापू का कुर्ता। तीसरी लाइन में आपको लाल लाइन से थोड़ा सा दूर लिखना है कठिन शब्द। यहाँ पे आप एक से लेकर ग्यारह तक नंबर लिखेंगे और इसी के सामने बारह से लेकर बाईस तक नंबर लिखेंगे। आइए शुरू करें। बापू, ब ब के साथ आ की मात्रा, प प के साथ में बड़े ओ की मात्रा। आश्रम, बच्चे च पे ए की मात्रा। वेश भूषा, व व पे ए की मात्रा, भ के साथ में बड़े उ की मात्रा। बिठाया, ब पे छोटी ई की मात्रा, ठ के साथ आ की मात्रा, य के साथ आ की मात्रा। लाऊँगा, ल के साथ आ की मात्रा, बड़ा उ, उसके ऊपर चंद्र बिंदु, ग के साथ आ की मात्रा। सुनकर, स स के नीचे छोटे उ की मात्रा। पसीज, स स पे बड़ी ई की मात्रा। सिलाई, स स पे छोटी की मात्रा, ल के साथ आ की मात्रा और बड़ा ई। तुम्हारी, त त के साथ में छोटे उ की मात्रा, आधा म, ह के साथ आ की मात्रा, र के साथ में बड़ी की मात्रा। हाजिर जवाबी, ह ह के साथ आ की मात्रा, ज के साथ में छोटी ई की मात्रा, व के साथ में आ की मात्रा, ब के साथ में बड़ी ई की मात्रा। खुशी, ख के नीचे छोटे उ की मात्रा, श के साथ में बड़ी ई की मात्रा। अकेला, क पे ए की मात्रा, ल के साथ आ की मात्रा। समझ, चाहिए, च च के साथ में आ की मात्रा, ह के साथ में छोटी की मात्रा। आग्रह, अ अ के साथ आ की मात्रा। ग्रह, चालीस, च च के साथ आ की मात्रा, ल के साथ में बड़ी ई की मात्रा। स, अचरज, अर्थ, थ के साथ में र की मात्रा। भारतवासी, भ भ के साथ आ की मात्रा, व के साथ आ की मात्रा, स के साथ में बड़ी ई की मात्रा। सुखी, स के साथ में छोटे उ की मात्रा, ख के साथ में बड़ी ई की मात्रा। मुस्कुराने, म म के साथ में छोटे उ की मात्रा, आधा स, र के साथ आ की मात्रा, न के साथ ए की मात्रा। मुस्कुराने। अब आप जैसा मैंने आपको पढ़ाया है वैसा ही आपको कॉपी में लिखना है और सुंदर सुंदर मैंने जैसा लिखा है वैसे ही आप भी अपनी कॉपी में लिखिए। धन्यवाद।